हाय एवरीवन, सो अभी हम सिक्योरिटी वैल्यूएशन में एक छोटा सा सिंपल सा टॉपिक है यील्ड कर्व, ये हम कंसेप्ट को डिस्कस करेंगे और टाइप्स ऑफ यील्ड कर्व भी हम डिस्कस करेंगे, जहां पर आप देख सकते हो नॉर्मल यील्ड कर्व, फिर आगे इन्वर्टेड यील्ड कर्व है, फ्लैट कर्व है, हम्प्ड यील्ड कर्व है। ये चारों टॉपिक बहुत सिंपल है, बहुत ही ईजिएस्ट है, बहुत ही सिंपल है, हम फटाफट ये समझ जाएंगे एकदम अच्छे से। बट उससे पहले मैं वो सारा समझाने से पहले मैं एक एग्जांपल आपको समझाना चाहता हूँ, उसके बाद जब मैं आपको यील्ड कर्व समझाऊंगा बहुत अच्छे से समझ में आएगा। पहले मेरी बात ध्यान से सुनो, एक एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ। मान लीजिए एक बॉन्ड है, ये अलग अलग बॉन्ड नहीं, सारे सेम ही बॉन्ड है, बस बॉन्ड में मैच्योरिटी अलग। देखो वन ईयर की मैच्योरिटी का बॉन्ड है, टू ईयर की मैच्योरिटी का बॉन्ड, थ्री ईयर की मैच्योरिटी का बॉन्ड। मान लीजिए मैं गया, मान लीजिए मैंने इन्वेस्टमेंट करने के लिए मैंने सोचा मैं एक बॉन्ड खरीदूं, गवर्नमेंट का बॉन्ड या कोई भी कंपनी का बॉन्ड्स मैंने खरीदने का सोचा। तो मैंने ये देखा, मैंने पूछा कि मुझे एक साल का मैच्योरिटी का बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट करना है, मुझे क्या रिटर्न मिलेगा। तो बोला गया कि वाईटीएम यानी यील्ड टू मैच्योरिटी, इसे हम यील्ड भी बोलते हैं ऐसे, यील्ड टू मैच्योरिटी, यील्ड दोनों सेम ही चीज है। करंट यील्ड अलग चीज है, जो करंट यील्ड एक साल का निकलता है, यील्ड या फिर यील्ड टू मैच्योरिटी सेम चीज है। हमें बोला गया एट परसेंट। इसका मतलब क्या है, जो भी आपका पीरियड ऑफ इन्वेस्टमेंट होगा उसमें आप सालाना वन ईयर में एट परसेंट कमाओगे। तो अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल मैं वन रुपी इन्वेस्ट करता हूँ, कितने साल के लिए, वन ईयर के मैच्योरिटी का है, तो एक साल के बाद मुझे कितना मिलेगा, वन रुपी में एट परसेंट इंटरेस्ट लगा दो, मुझे वन पॉइंट जीरो एट मिलेगा। सिंपल सी बात है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं, वन पॉइंट जीरो एट मिलेगा मुझे। मैंने उसको बोला नहीं नहीं, मैं टू इयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूँ। तो मैंने बोला कि टू ईयर का मैच्योरिटी का बॉन्ड बताओ ना कितना रिटर्न देगा। उन्होंने बोला एट पॉइंट फाइव परसेंट देंगे। मैं बोला अला ये कैसे हो गया। मैंने बोला कि अगर एक साल के लिए इन्वेस्टमेंट करूं तो आप एट परसेंट दोगे, टू इयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट किया तो एट पॉइंट फाइव परसेंट रिटर्न मिलेगा। क्या इसका मतलब ये है कि फर्स्ट ईयर में एट परसेंट, सेकंड ईयर में एट पॉइंट फाइव परसेंट? ना जी ना, वो तो फॉरवर्ड रेट होता है। ये आप वाईटीएम पढ़ रहे हो, वाईटीएम का मतलब क्या है, यील्ड टू मैच्योरिटी, मतलब मैच्योरिटी तक आपका यही यील्ड रहेगा per annum. Yield to maturity का मतलब होता है yield per annum till maturity, यानी ये एवरेज निकाला जाता है, एवरेज रेट होता है। ये वाईटीएम तो आपने देखा भी था, average income by average investment करके हम वाईटीएम निकालते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि फर्स्ट ईयर में भी आपको एट पॉइंट फाइव परसेंट मिलेगा, सेकंड ईयर में भी आपको एट पॉइंट फाइव परसेंट मिलेगा। तो आप देखो, अगर मैं वन ईयर की मैच्योरिटी में पैसा लगाता हूं तो मेरा वन रुपी बनेगा कितना, वन पॉइंट जीरो एट। वही अगर मैं टू ईयर की मैच्योरिटी में पैसा लगाता हूं तो मेरा कितना बनेगा, मेरा वन रुपी अगर मैं लगाऊं तो कितना बनेगा, वन रुपी में पहले साल का भी इंटरेस्ट मुझे one point zero eight five, eight point five percent मिलेगा, नेक्स्ट ईयर भी मुझे एट पॉइंट फाइव परसेंट मिलेगा। यानी ये बन रहा one point one seven seven, one point one seven seven double two five. तो मतलब हमें ये समझ में आ गया कि अच्छा एक साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे तो वन पॉइंट जीरो एट बनेगा, दो साल के लिए इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वन रुपीज इतना बनेगा। तो मुझे क्या आप सेकेंड ईयर में कितनी कमाई हो रही बता सकते हो, return for the period two, यानी आपको इसी को कहा जाता है forward rate. Forward rate for year two कितना है बता सकते हो आप?
इसको हम ऐसे निकाल सकते हैं। हम ये बोलेंगे कि दो साल में आपका वन रुपी बनेगा one point one double seven double two five और डिवाइड बाय एक साल कर देंगे वन पॉइंट जीरो एट, तो आपका आ जाएगा कि सेकेंड ईयर में कितनी कमाई होगी। क्योंकि हमें ये तो पता चला, देखो मैं आपको सिंपल सी बात बता रहा हूँ, ये मान लो जीरो ईयर है, ये आपका फर्स्ट ईयर है, ये आपका सेकंड ईयर है और ये टोटल ले लिया मैंने। मुझे ये पता है कि अगर मैं आज वन रुपी लगाऊंगा तो एक साल के लिए लगाऊंगा तो ये बनेगा वन पॉइंट जीरो एट, दूसरे साल में मुझे कितना मिलेगा वो मुझे पता करना, दो साल के लिए लगा तो टोटल बनेगा one point one seven seven double two five बनेगा। ये मैं एक्स ले लेता हूँ। तो सेकेंड ईयर में कितनी कमाई होगी, one point one seven seven double two five, ये नीचे डिवाइड में चला जाएगा वन पॉइंट जीरो एट, तो मतलब वन पॉइंट जीरो एट। तो सेकेंड ईयर में मेरी कमाई कितनी हो रही है, one point one one point zero nine double zero यानी नाइन परसेंट। ये वन पॉइंट जीरो नाइन ले लेते हैं, मतलब नाइन परसेंट का मेरा रिटर्न है। मतलब मुझे ये समझ में आया कि फर्स्ट ईयर का जो रेट है फॉरवर्ड रेट वो एट परसेंट ही है, क्योंकि एक साल का मैच्योरिटी का एट परसेंट है, बट इकलौता सेकंड ईयर में अगर मैं बोलूँ तो मेरा नाइन परसेंट कमाई हो रहा है। तो मतलब मैं ये बोल सकता हूँ कि मेरा एक रुपया फर्स्ट ईयर में मैं कमा रहा हूँ one point zero eight, second year में मैं कमा रहा हूँ nine percent, one point zero eight into one point zero nine, ये देख लो one point one seven seven two आ जाएगा। ये वही आया जो आपने ये निकाला था। देखो one point one seven seven two चार डिजिट में ही रख देते, कोई दिक्कत नहीं है। आप बोलोगे तो मैं यहाँ पर लास्ट का ही मिटा भी देता हूँ, यहाँ पर भी मिटा देता हूँ, समझ में, चार डिजिट में हमने रख लिया। तो मतलब इससे हमने ये पता कर लिया कि सेकेंड ईयर की हमारी जो कमाई है वो कितनी है, नाइन परसेंट है। मतलब आप दो तरीके से बोल सकते हो। आप पता है टू इयर्स का रिटर्न आप कैसे निकाल सकते हो पता है, आपका टू इयर्स का वाईटीएम आप दो तरीके से निकाल सकते हो। एक तो आप ऐसे बोल दो वन फर्स्ट ईयर का एट परसेंट, सेकेंड ईयर का नाइन परसेंट, ये बनेगा आपका one point one double seven two. और या फिर आप ऐसे बोलते हो फर्स्ट ईयर का भी eight point five percent, second year का भी एट पॉइंट फाइव परसेंट, ये भी आएगा one point one double seven two. ये एक ही आएगा दोनों, फर्क बस इतना है, ये जो है ये वाईटीएम का रेट है और ये जो है ये फॉरवर्ड रेट है। एट परसेंट और नाइन परसेंट जो है आपका फॉरवर्ड रेट है। तो अगर आपका वाईटीएम जो वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में है ना, इसका मतलब क्या है कि फ्यूचर में रेट से ज्यादा मिलेंगे, फ्यूचर में कमाई ज्यादा होगी, उसी को हम बोलते हैं नॉर्मल यील्ड कर्व। मतलब देखो आपका यहाँ पर वाईटीएम बढ़ रहा है ना, वाईटीएम बढ़ रहा है ओवर द अपवर्ड स्लोपिंग में। फर्स्ट वन ईयर का वाईटीएम एट परसेंट है तो टू ईयर का एट पॉइंट फाइव है, तो थ्री ईयर का नाइन परसेंट है। मतलब जो लॉन्ग टर्म मैच्योरिटी के बॉन्ड है वो ज्यादा रिटर्न कब देंगे, जब फ्यूचर के फॉरवर्ड रेट जो है वो ज्यादा होंगे। वही अगर ठीक इसका उल्टा अगर हम ले ले, चलो मैं एक और एग्जांपल ले लेता हूँ, ठीक है, मैं अगर एक और एग्जांपल लेता हूँ आपके सामने, ठीक, अगर मैं ऐसे करूँ वन ईयर मैच्योरिटी का मान लो ये नाइन परसेंट लिया मैंने, टू ईयर मैच्योरिटी का मान लो मैंने लिया एट परसेंट, ये सब वाई टी एम है, यानी एवरेज रिटर्न है हर साल का। थ्री ईयर का मैच्योरिटी का बॉन्ड मैंने ले लिया, ये एट पॉइंट फाइव ही लेता हूँ चलो, और ये एट परसेंट लिया मैंने वाई टी एम है आपका। देखो इस बार डाउनवर्ड स्लोपिंग है, इसको हम इन्वर्टेड यील्ड कर्व कहते हैं, इसका भी मतलब मैं आपको समझा दे रहा हूँ। तो आप देखिए यहाँ पर वन ईयर का forward rate for year one, तो आपका क्या होगा, forward rate year one, year one में पहले साल तो आप नाइन परसेंट ही कमाओगे। अगर मैं आपसे पूछूं फॉरवर्ड रेट ईयर टू का, अगर मैं आपसे पूछूं तो आप कैसे निकालोगे बताएं। आप ये बोलोगे कि दो साल में कमाई हमारी कितनी हो रही है बताओ, one point one zero, one point zero eight five, one point zero eight five. आप एट पॉइंट फाइव परसेंट आपका दो साल की मैच्योरिटी में इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपका one point zero eight five into one point zero eight five हो रहा है आपका, यानी one point one seven seven double two five हो रहा है। चलो मैं चार डिजिट में लेता हूँ वही, लेकिन एक साल में, मतलब दो साल में आप इतना कमा रहे हो, लेकिन एक साल में आपका नाइन परसेंट ही हो रहा है। तो फॉरवर्ड रेट ईयर टू का क्या होगा, आप डिवाइड पे कर दो, डिवाइड बाय वन पॉइंट जीरो nine, तो आपका ईयर टू का आ जाएगा one point one double seven two divide by one point zero nine, ये आ गया वन पॉइंट जीरो एट आ गया। देखिए तो मतलब आपका फॉरवर्ड रेट ईयर टू का एट परसेंट है, मतलब फर्स्ट ईयर में आपकी कमाई नाइन परसेंट हो रही है, लेकिन सेकंड ईयर में आपकी कमाई एट परसेंट हो रही है। तो इसको निकालने का दो तरीका है। टू ईयर का इन्वेस्टमेंट अगर हम बोलें, हम एक तो ऐसे कर सकते हैं, फर्स्ट ईयर में हम कमाएंगे one point zero nine, second year में कमाएंगे एट परसेंट, ये आएगा one point one double seven two. और या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो एवरेज ले लो, फर्स्ट ईयर में भी एवरेज one point zero eight five है, सेकेंड ईयर में भी one point zero eight five है, ये भी one point double seven two आएगा। फर्क इतना, ये जो रेट है ये फॉरवर्ड रेट है और ये जो रेट है ये एवरेज रेट है, वाई टी एम है, है ना, ये फॉरवर्ड रेट है। मतलब इसका मतलब क्या, देखो फॉरवर्ड रेट गिर रहा है ना, फर्स्ट ईयर में आपकी कमाई नाइन परसेंट हो रही है, सेकेंड ईयर में एट परसेंट हो रही है, गिर रहा है आपका, इसलिए इसको हम डाउनवर्ड स्लोपिंग बोलते हैं। तो इसी के लिए अब आपको समझ में आएगा पूरा का पूरा। अब आप देखिए, अब अगर हम बात करें यील्ड कर्व की, तो अब देखिए टाइप्स ऑफ यील्ड कर्व अलग अलग है, इसका डायग्राम भी यहाँ पर बनाया हुआ है, मैं एक एक करके आपको पूरा समझा दूंगा यहाँ पर। तो आप देखो यहाँ पर सबसे पहले normal yield curve, normal yield curve कब होता है बताइए, अपवर्ड स्लोपिंग होता है, अपवर्ड स्लोपिंग। इसका मतलब फ्यूचर में इन्वेस्टर्स एक्सपेक्ट कर रहा है कि फ्यूचर में ग्रोथ होगा, फ्यूचर में और कमाई होगी, है ना। तो यहाँ पर फ्यूचर में और कमाई होगी, आपका वाईटीएम जो है ना वो बढ़ रहा है। देखो वन ईयर की मैच्योरिटी का वाईटीएम फोर परसेंट है तो टू ईयर का फाइव है, तो फाइव ईयर्स का सिक्स है, तो एट ईयर्स का वाईटीएम सिक्स पॉइंट फाइव है। यानी फ्यूचर्स में वाईटीएम जो है वो क्या हो रहा है, बढ़ेगा। यहाँ पर इससे पता चलता है कैसे, क्योंकि आपका लॉन्ग मैच्योरिटी का बॉन्ड में आपको रिटर्न ज्यादा मिल रहा है। मतलब आज आप एक साल के लिए पैसा लगाओगे तो फोर परसेंट मिलेगा, वही दो साल के लिए लगाओगे तो फाइव परसेंट मिलेगा। तो क्या यहाँ पर मैं फॉरवर्ड रेट भी निकाल सकता हूँ? फॉरवर्ड रेट मतलब किसी पार्टिकुलर ईयर में कितनी कमाई होगी। देखो फर्स्ट ईयर में कमाई होगी फोर परसेंट, तो साफ पता चल रहा है। सेकंड ईयर में कितनी कमाई होगी, फाइव, तो वाईटीएम है, एवरेज है दो साल का मिला के। तो सेकंड ईयर में कितनी कमाई होगी, हम इसके लिए करेंगे दो सालों में कितना होगा, one point zero five into one point zero five, one point one zero two five होगा। ये दो ईयर्स का रिटर्न है। फर्स्ट ईयर का वन पॉइंट जीरो फोर, तो डिवाइड बाय one point zero four कर दीजिए तो मेरा six point double zero nine यानी six point one, six point zero one percent मेरा क्या है, फॉरवर्ड रेट है किसका, सेकंड ईयर का। इस प्रकार से हम ये निकाल सकते हैं। तो आप ये देख लीजिए, जब आपका यील्ड बढ़ता है मतलब ये नॉर्मल यील्ड कर्व है, यहां पर हम ये मानते हैं कि हेल्दी इकोनॉमी है, फ्यूचर में ग्रोथ होगा। और नॉर्मल यील्ड कर्व में ऑब्वियस सी बात है ये होता है, शॉर्ट मैच्योरिटी बॉन्ड में आपको वाईटीएम कम मिल रहा है, लॉन्ग मैच्योरिटी बॉन्ड में आपको वाईटीएम ज्यादा मिल रहा है। तो ये लाइन एग्जाम के लिए बहुत important, short term bonds usually have lower yield than long term bonds. मतलब जो शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स है वो आपको कम रिटर्न दे रहे, यील्ड उसका कम है compare to long term bonds. Long term bonds आपको यील्ड ज्यादा दे रहे हैं। तो यही मैंने एग्जांपल लिया, देखिए शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स का यील्ड फोर परसेंट है तो वही लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स का ज्यादा है। तो यानी जो लॉन्ग मैच्योरिटी का बॉन्ड है उसमें हायर वाईटीएम है। और इसका कर्व जो होता है वो कुछ इस प्रकार होता है। मैंने कुछ नहीं किया, अभी खुद भी बना सकते हो। ये मैंने क्या किया, स्केल वगैरह से खींचा, बराबर बराबर एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, छह साल, सात साल, आठ साल, ऐसे करके मैंने ये बनाया और वैल्यू पुट किया तो मेरा कुछ इस प्रकार आया। ये आपको एग्जाम में ऐसा पूरा बनाना नहीं स्केल में, तो समझाने के लिए था, आपको तो बस ऐसे दिखाना है कि जो नॉर्मल यील्ड कर्व होता है वो अपवर्ड स्लोपिंग में रहता है, लेकिन वही आपका इन्वर्टेड यील्ड कर्व रहता है ना, वो डाउनवर्ड स्लोपिंग में रहता है आपका। तो वही मैं नेक्स्ट अप डाउन, मैं आपको नेक्स्ट अभी बताने वाला हूँ जो है वो इन्वर्टेड यील्ड कर्व भी बताने वाला हूँ। ये मैं आपको साथ डिस्कस करूंगा, पर रुक जाओ, ये एग्जाम्पल जो डिस्कस करूंगा पर रुको, मैं आपके साथ अभी पहले इन्वर्टेड यील्ड कर्व डिस्कस करना चाहता हूँ। देखिए इन्वर्टेड यील्ड कर्व क्या होता है, जहां पर आपका शॉर्ट मैच्योरिटी बॉन्ड में आपको ज्यादा रिटर्न मिल रहा है वाईटीएम, वो लॉन्ग मैच्योरिटी में कम मिल रहा है। इसका मतलब होता है रिसेशन आना। तो जब कभी भी आपको इन्वर्टेड यील्ड कर्व दिखे या फिर यील्ड आपका लॉन्ग मैच्योरिटी बॉन्ड में कम है, उल्टा हो रहा है, तो ये रिसेशन माना जाता है, ये इकोनॉमिक स्लो डाउन माना जाता है। मतलब ये एज्यूम किया जाता है कि फ्यूचर में बर्बादी होना है, फ्यूचर में बर्बादी तय है मतलब, है ना। तो ये रिसेशन की तरफ इशारा कर रहा है आपका। और इसका ग्राफ जो है वो ऐसे बनता है, डाउनवर्ड स्लोपिंग, मतलब ओवर द इयर्स, जैसे जैसे इयर्स अगर आप लॉन्ग मैच्योरिटी में जाओगे तो आपका रिटर्न गिरेगा।
रिटर्न गिरेगा। अब यहाँ पर देखना फॉरवर्ड रेट भी आपका कम आएगा। अब अगर मैं आपसे यहाँ पर पूछूं, चलो यहाँ पर तो फाइव ईयर टेन ईयर है, अगर मैं चलो इसकी जगह में मैं ऐसा लूँ जानबूझ के, मैं ये भी समझा दूंगा, इसे भी निकाल सकते हैं, पर अगर मान लो मैं लेता हूँ वन ईयर का सिक्स परसेंट, टू ईयर का फाइव परसेंट, तो ऑब्वियसली बात है इससे आपका क्या आएगा पता है, सेकेंड ईयर का फॉरवर्ड रेट कम आएगा। फर्स्ट ईयर का तो फॉरवर्ड रेट आपका सिक्स परसेंट ही होगा, ईयर टू का फॉरवर्ड रेट आपका ईयर टू का अगर आप देखोगे तो कितना आएगा पता है, one point zero five into one point zero five, इतना कमाओगे दो साल में, और फर्स्ट ईयर में कमा रहे हो one point zero six, one point zero five into one point zero five divide by one point zero six, यार फोर पॉइंट जीरो वन परसेंट। देखो तो आपका फॉरवर्ड रेट फर्स्ट ईयर में सिक्स परसेंट था, तो सेकंड ईयर में आपका गिर रहा है, कम हो रहा है, फॉरवर्ड रेट गिर रहा है। तो जब वाई टी एम आपका डाउनवर्ड की तरफ जा रहा है, it indicates what, inverted yield curve, मतलब रेसेशन आएगा आपका, है ना, रेसेशन की तरफ इशारा कर रहा है, इन्वेस्टर एक्सपेक्ट कर रहा है कि फ्यूचर में रेसेशन होगा, इकोनॉमिक स्लो डाउन होगा आपका। और यहाँ पर क्या होता है, शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स में हायर यील्ड मिलता है compare to long term bonds, आपको शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स में हायर यील्ड मिलता है। तो याद रहेगा, यस आराम से याद रहेगा सर। नॉर्मल यील्ड कर्व मतलब हेल्दी इकोनॉमी, यहाँ पर लॉन्ग मैच्योरिटी बॉन्ड में आपको ज्यादा यील्ड मिलेगा कंपेयर टू शॉर्ट मैच्योरिटी। और आपका इन्वर्टेड यील्ड कर्व मतलब इकोनॉमिक स्लो डाउन, मतलब रिसेशन। यहां पर आपका क्या हो रहा है, ये कहीं ना कहीं साइन ऑफ रिसेशन है। यहां पर आपका जो शॉर्ट टर्म मैच्योरिटी बॉन्ड है वो ज्यादा यील्ड देगा compare to long term maturity bond, है ना। और यहाँ पर फॉरवर्ड रेट आपका फ्यूचर रेट्स में ज्यादा हो रहा है, यहाँ पर फॉरवर्ड रेट फ्यूचर शेयर में कम हो रहा है। नेक्स्ट, अब ये हमने समझा फ्लैट कर्व। फ्लैट कर्व का मतलब अभी जो रेट है फ्यूचर में भी वही रहेगा, मतलब आप एक साल के लिए इन्वेस्ट करोगे तो भी यील्ड आपको थ्री परसेंट मिलेगा, आप फाइव ईयर्स के लिए इन्वेस्ट करोगे तो भी लगभग थ्री परसेंट ही मिलेगा, थ्री पॉइंट वन थ्री परसेंट ही मिलेगा लगभग, और आप टेन ईयर्स के लिए भी करोगे तो भी थ्री परसेंट मिलेगा। मतलब ये फ्लैट कर्व है आपका, इनडिफरेंट, आप कितना भी मैच्योरिटी का बॉन्ड लगाइए, इन्वेस्टर ना ही इकोनॉमिक स्लो डाउन एक्सपेक्ट कर रहा है फ्यूचर में, ना ही इन्वेस्टर फ्यूचर में एक्सपेक्ट कर रहा है कि हाई ग्रोथ होगा, मतलब फ्यूचर में ना ही ग्रोथ होगा और ना ही रिसेशन होगा, फ्लैट चलेगा, है ना। तो ये फ्लैट कर्व हो गया आपका, तो ये भी समझ में आ गया। अब बचता है humped yield curve. Humped yield curve का मतलब क्या हो गया, हम का मतलब पहले समझ जाइए। ये देखिए जो आप ऊंट में देखते हो आप, ये यहाँ पर ऐसे करके नीचे जाता है ना, इसी को हम हम बोलते हैं। ये इसका मतलब, हम का मतलब ये होता है। तो हम यील्ड कर्व का मतलब ये हो गया, यहाँ पर ये ऐसे याद रहेगा आपको, मतलब जो बॉन्ड्स अगर इन्वेस्टर एक्सपेक्ट कर रहा है कि बॉन्ड्स जो है वो फ्यूचर में तो हाई ग्रोथ देगा कुछ सालों तक, मैच्योरिटी तक नहीं देगा, कुछ सालों तक तो वो बढ़ेगा, फिर बाद में स्टेबल होकर नीचे गिरने लगेगा। जैसे कि आप देख लो यहाँ पर मान लीजिए वन ईयर का मैच्योरिटी का बॉन्ड आपको टू परसेंट वन ईयर का मैच्योरिटी का बॉन्ड में लगाओगे तो वाईटीएम टू परसेंट है, फाइव ईयर की मैच्योरिटी में लगाओगे तो वाईटीएम फोर परसेंट, मतलब बढ़ रहा है। तो आपको यहाँ पर क्या दिखा, लॉन्ग मैच्योरिटी बॉन्ड आपको return YTM long maturity bond का वाईटीएम यील्ड ज्यादा है compare to short maturity bond, लेकिन वही फाइव ईयर से टेन ईयर में आ रहे हो तो वापस ही गिर रहा है, यानी ये क्या हो रहा है, टू से फोर हो रहा है, बढ़ रहा है, फिर आगे वापस गिर रहा है आपका। तो इसी वजह से ये मतलब आपका कर्व क्या होगा, पहले तो बढ़ेगा ये, फिर वापस नीचे गिर जाएगा ये, है ना, ये नीचे गिर जा रहा है। तो ये कुछ इस प्रकार होगा। तो यही जो कुछ इस प्रकार ये है ना, इसी को हम हम बोलते हैं, इसी को हम यील्ड कर्व बोला जाता है। तो हम हम यील्ड कर्व में क्या होता है, ती, तीन फेसेस होते हैं। एक आपका शॉर्ट टर्म में, मतलब आने वाले कुछ सालों में ये आपका मैच्योरिटी के साथ साथ यील्ड बढ़ेगा, फिर बाद में इंटरमीडिएट मैच्योरिटी में यील्ड एक टाइम में पिक में रहेगा और फिर वहां से डिक्लाइन होने लग जाएगा, जिसको हम बोलते हैं। डिक्लाइन हुआ तभी तो हम बनाइए, अगर ये बढ़ता ही रहता तो ऐसे रहता, डिक्लाइन होने की वजह से ही हम बना, ये हम बन गए यहाँ पर आप देखिए जैसे ऊंट की चाल है, तो ये हम यील्ड कर्व हो गया आपका ये। तो ये सारे पॉइंट मैंने आपको एकदम अच्छे से समझा दिया मैंने आपको यहाँ पर। अब यहाँ पर एक और एग्जाम्पल जो है वो मैं आपके साथ समझाना चाहता हूँ। जैसे मैंने ये क्या बोला, ये जो यील्ड जो है ये एवरेज रिटर्न है, मतलब एक साल के लिए लगाओगे तो फर्स्ट ईयर में फोर परसेंट मिलेगा, दो साल के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे तो फर्स्ट ईयर में भी फाइव परसेंट, सेकंड ईयर में भी फाइव परसेंट, फाइव ईयर्स के लिए इन्वेस्ट करोगे तो फर्स्ट ईयर में भी सिक्स परसेंट, सेकंड ईयर में भी सिक्स परसेंट, थर्ड ईयर में भी सिक्स परसेंट, फोर्थ ईयर में भी सिक्स परसेंट, फाइव ईयर में भी सिक्स परसेंट। यील्ड और वाईटीएम का मतलब होता है एवरेज रेट, मतलब हर साल का एवरेज रिटर्न यही रहेगा, समझ में। और फॉरवर्ड रेट का मतलब होता है किसी पार्टिकुलर ईयर का जो रेट है वो बताएगा। तो आप मुझे बताइए फाइव ईयर में अगर एक रुपया इन्वेस्ट करूंगा तो फाइव ईयर में कितना हो जाएगा टोटल? अगर मैं वन रुपी इन्वेस्ट करूं तो फाइव ईयर में कितना हो जाएगा, one point zero five into one point zero five, one point zero five, one point zero five, one point zero five. पाँच साल में बनेगा one point two seven six two eight, one point two seven six two eight. ये कितने सालों में बनेगा? पाँच सालों में बनेगा, है ना। पाँच सालों में हम इतना कमाएंगे। वो अगर दो सालों में, अगर एक रुपया दो सालों के लिए लगाए, टू इयर्स के लिए लगाए, अगर एक रुपया टू इयर्स के लिए लगाए तो बनेगा one point one zero two five, ये टू इयर्स के लिए। तो ऐसे सिचुएशन में मुझे जानना है कि थ्री इयर्स का फॉरवर्ड रेट क्या, मतलब forward rate for year three plus year four plus year five, next तीन सालों में कितनी कमाई होगी। आप देखो अगर पांच सालों में इतनी कमाई हो रही है, दो सालों में इतनी कमाई हो रही है, तो तीन साल में कितनी होगी, डिवाइड कर दो फाइव इयर्स बाय टू इयर्स। तो वही मैंने किया, देखो मैंने फॉरवर्ड रेट निकालना है, मुझे यहाँ पर क्वेश्चन ने बोला, अगर आपको एग्जाम में बोला जाए आपको फॉरवर्ड रेट्स निकालना है, अगर आप तीन साल के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे starting two years from now, दो साल के बाद तीन साल के लिए इन्वेस्ट करोगे, जैसे एफ आर ए पढ़ते थे ना, जैसे टू बाई फाइव मतलब दो साल के बाद तीन साल के लिए दो, ये वो भी तो वहां पर भी तो फॉरवर्ड रेट इस्तेमाल किया जाता था, what forward rate agreement, forward rate, forward rate मतलब फ्यूचर का रेट, किसी पार्टिकुलर ईयर का रेट। तो अगर मैं दो साल के बाद तीन साल के लिए इन्वेस्टमेंट करूं तो मैं कितना कमाई करूंगा? मैं मैं बोलूंगा पांच साल में one point zero six to the power five हो रहा है, दो साल में one point zero five to the power two, ये दो साल है तो टू दी पावर टू, ये पांच साल है तो टू दी पावर फाइव, तो इससे मेरा आ रहा है one point two one three eight. तो one point two one three eight मैं कमाऊंगा तीन सालों में। अगर दो साल के बाद मैं एक रुपया लगाऊंगा तो तीन सालों में one point two one three eight होगा, यानी twenty one point three eight percent होगा। ये तो तीन साल का है, मुझे पर एनम में डिस्प्ले करना होता हमेशा, तो पर एनम के लिए मैं क्या करूँ, to the power one by three लगा दूंगा। To the one point two one three eight को to the power one by three लगाया, कैलकुलेटर में किया तो मेरा six point six nine percent आ गया। यही आपका फॉरवर्ड रेट है for year three, year four and year five, ये आपका six point six seven percent each है। समझ में आया? तो अब देखो, अब अब आपको मुझे बताओ, आपका क्या फॉरवर्ड रेट ईयर टू का आया था ना आपका सिक्स परसेंट, ये देखो मेरा फॉरवर्ड रेट आया ईयर वन का फोर परसेंट, ईयर टू का मेरा आया कितना सिक्स परसेंट आया, ठीक है। अब मैं पांच साल का अगर एक साथ इकट्ठा निकालना चाहूँ पांच साल में, तो फर्स्ट ईयर में मेरा आ रहा है कितना one point zero four forward rate. Second year का फॉरवर्ड रेट, ये तो वाई टी एम है तो एवरेज है, सेकंड ईयर का फॉरवर्ड रेट ये रहा सिक्स परसेंट है। थर्ड ईयर का फॉरवर्ड रेट है one point zero six six seven, fourth year का भी one point zero six six seven है, फिफ्थ ईयर का भी one point zero six six seven है। अब ये करके देखना तो आपका यही आएगा, जो सिक्स परसेंट के हिसाब से one point two seven six two eight आया था ना, यही आएगा। पाँच साल का इन्वेस्टमेंट में आपका ये बन रहा था ना, फाइव ईयर्स का आपका ये बन रहा था one point two seven six two eight, यहाँ पर भी ये आएगा देखना, one point zero four into one point zero six into one point zero six six seven into one point zero six six seven into one point zero six six seven. ये क्या हो गया, एक बार रुको देखने दो। ये सब कुछ सही था, ये मैंने गलत लिख दिया था यहाँ पर, ये one point two seven six eight गलत निकला था हमारा, ये सही नहीं था। फाइव ईयर्स का हमारा कितना आएगा सिक्स परसेंट के साथ one point zero six into one point zero six into one point zero six into one. उस टाइम में कैलकुलेटर में कोई प्रॉब्लम आई थी, ये ऐसे भी आईपैड का कैलकुलेटर कभी कभी सही नहीं बताते। One point double three eight double two five है, one point double three eight double two five आ रहा था फाइव ईयर्स का। फिर डिवाइड बाय अगर हम one point one zero two five कर दें तो one point two one three eight आएगा, जो कि मैंने बताया था। तो वो लिखने में गड़बड़ी हुई थी, आप कैलकुलेटर करके चेक कर लेना, one point two one three eight ही आएगा और इसको to the power one by three करेंगे तो ये आएगा। तो अब हम वापस करेंगे तो हमारा अल्टीमेटली पाँच साल का जैसे one point zero six to the power five आपका ये आ रहा था ना one point double three eight double two five, तो ये तो हमने वाई टी एम का इस्तेमाल किया, one point zero six to the power five यानी वाई टी एम का इस्तेमाल किया। अब मैं forward rate every each year का फॉरवर्ड रेट का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये फॉरवर्ड रेट ईयर वन का है, ये फॉरवर्ड रेट ईयर टू का, ये थ्री का, ये फोर का, ये फाइव का है, ये फॉरवर्ड रेट्स है।
समझ में आया? Year one, year two, year three, year four, year five का। अब देखो आप one point zero four into one point zero six into one point zero six six seven into one point zero six six seven into one point zero six six seven, one point three three eight zero. वो तो राउंड ऑफ किया ना six point six nine percent, तो, तो लगभग one point three three eight zero आ रहा है, ये one point three three eight two आप बोल सकते हो, ये राउंडिंग ऑफ डिफरेंस है। समझ में आया ये? तो ये आएगा आंसर आपका ऐसे। तो अब आई थिंक आपको समझ में आ गया कि किस प्रकार से आप ये निकाल सकते हो। अब मैं इसके रेलेवेंट में कुछ क्वेश्चन आपको कराऊंगा, एक दो क्वेश्चन कराऊंगा क्वेश्चन बैंक से, एक एमटीपी में भी एक बहुत अच्छा केस सिनारियो वो कराऊंगा, तब ये टॉपिक पूरा का पूरा हमारा खत्म हो जाएगा। चलो मैं एमटीपी को खोल लिया मैंने, ये आपके फिर केस सिनारियो के जो बुकलेट है एमसीक्यू वाला उसमें आगे हम इनकॉर्पोरेट कर देंगे, पर as of now for the timing हम क्या करेंगे, एमटीपी जो आपका एमटीपी जो है उसमें ऐसे मैं करवा रहा हूँ, आगे जाके हम क्वेश्चन उसमें इंक्लूड कर देंगे आपके बुकलेट के अंदर। तो देखिए केस सिनारियो थ्री जो है आपका, You are an investment analyst working for a financial advisory firm. You have been asked to analyze the bond market's yield curve to assist your clients in making investment decision. Yield curve represent the relationship between interest rates and time to maturity. आप देख भी सकते हो यहाँ पर yield curve table आपको दिया हुआ है। वन ईयर की मैच्योरिटी में यील्ड है थ्री परसेंट, टू ईयर की मैच्योरिटी में फोर परसेंट है, थ्री ईयर में फाइव परसेंट है, फाइव ईयर में सिक्स परसेंट है। देखो बढ़ती जा रहा है वाईटीएम, वाईटीएम आपका इंक्रीजिंग स्लोप है आपका, है ना, अपवर्ड स्लोप है आपका, डाउनवर्ड स्लोप नहीं, अपवर्ड स्लोप है। तो बताइए क्या ये इन्वर्टेड यील्ड कर्व है कि नॉर्मल यील्ड कर्व है? हम बोलेंगे सर ये नॉर्मल यील्ड कर्व है, है ना, मतलब ये हेल्दी इकोनॉमी है, रिसेशन नहीं है, ये नॉर्मल यील्ड कर्व है आपका। तो अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ क्या, based on the above case scenario answer the following question. The main characteristics of a normal yield curve क्या है? मेन कैरेक्टरिस्टिक्स इसका वही, ऐसे तो एमसीक्यू पढ़ भी सकते हैं, पर मैं आपको बता दूं इसका मतलब ये है कि जो आपका लॉन्ग मैच्योरिटी बॉन्ड है उसमें हायर यील्ड होगा compare to short maturity bond. तो देखिए बोले लिखा है शॉर्ट टर्म यील्ड हायर होगा, नहीं ये तो इन्वर्टेड यील्ड कर्व में होता है, शॉर्ट टर्म यील्ड लोअर होगा, जी हाँ ये वाला आंसर है, ये वाला आंसर है आपका, समझ में आ रहा है, ये वाला आंसर है। सेम तो आपका कब होता है, फ्लैट कर्व में होता है, और ये रैंडमली आपका यूजुअली जो हमने चौथा वाला हम पढ़ा था, कभी बढ़ेगा फिर गिरेगा, वो वाला चौथा पॉसिबल हो सकता है। अब देखो आगे कोई पॉइंट नंबर मतलब MCQ number twelve, based on the revised yield data what is the yield spread between the ten year bond and the one year bond. पूछा स्प्रेड कितना, देखो वन ईयर का बॉन्ड में थ्री परसेंट है, टेन ईयर का बॉन्ड में सेवन परसेंट है, तो दोनों में स्प्रेड कितने का, फोर परसेंट का है। तो आंसर तो सिंपल सी बात है, आ ही गया आपका फोर परसेंट, ये वाले ही होगा, क्योंकि वन ईयर का मैच्योरिटी बॉन्ड में यील्ड थ्री परसेंट है, आपका टेन ईयर में सेवन परसेंट है, तो दोनों का स्प्रेड डिफरेंस ही तो स्प्रेड होता है, वो कितना है, फोर परसेंट है। फिर पूछे an inverted yield curve typically indicates growth नहीं, रेसेशन है ना, इकोनॉमिक स्लो डाउन, ऐसा कुछ वर्ड मिलेगा क्या? देखो ये रहा अपकमिंग रेसेशन, ये वाला होगा। कितना सिंपल लग रहा है, देखो कंसेप्ट समझने के बाद बहुत सिंपल लगेगा आपको, तो वो कंसेप्ट पूरा समझ लेते तो आप ये खुद भी कर पाते। अब आगे देखिए, even investor is looking to invest for two years starting three years from now, तीन साल के बाद दो साल के लिए, मतलब थ्री इंटू फाइव होना चाहिए हमें, है ना। पूछा फॉरवर्ड रेट क्या होगा आपका, तो फॉरवर्ड रेट हमें निकालना, हम क्या करेंगे, जैसे वहां पर भी मैं आपको समझाता था three by five F R A अगर मैं करता था तो मैं ये समझाता था five months by three months करके, आपको याद होगा हम आई आर आर एम जब पढ़ते थे, तो यहाँ पर भी वही थ्री थ्री ईयर्स के बाद पांच साल के लिए, है ना, तो क्या आपका फॉरवर्ड रेट होगा। तो पहले देख लो पांच साल का कितना है, सिक्स परसेंट है, और थ्री ईयर्स का कितना, फाइव परसेंट है। पांच साल का सिक्स परसेंट है मतलब one point zero six to the power five कर लो। तीन साल का पांच परसेंट मतलब divide by one point zero five to the power three कर लो। जो आंसर आएगा वो दो साल का रिटर्न होगा, क्योंकि थ्री ईयर्स से लेके फाइव ईयर्स तक। फिर उसको to the power one by two करोगे, रूट करोगे, तब आपका आंसर आ जाएगा। तो one point zero six to the power five तो मैंने पहले भी निकाला था, मैं वहीं से देख लेता हूँ, क्यों मैं मेहनत करूँ। अभी तो निकाला था one point double three eight double two five ही आएगा, ये तो आएगा। ये देखो one point zero six to the power five निकाला था हमने, one point double three eight double two five आएगा। मैं फिर से मेहनत क्यों करूँ, आ गया, ये आएगा one point double three eight double two five आएगा ये। और टू दी पावर थ्री का क्या आएगा, one point zero five into one point zero five into one point zero five, one point one five seven six two five, one point double three eight double two five divide by one point one five seven six two five, यार वन पॉइंट वन फाइव सिक्स। ये दो साल का है, मुझे वन बाई टू करना पड़ेगा, मतलब रूट करना पड़ेगा। तो वन पॉइंट वन फाइव सिक्स को रूट करता हूँ मैं, चलो कैलकुलेटर मेरे मोबाइल में करना पड़ेगा, इसमें तो होगा नहीं, आप भी करो। वन पॉइंट वन फाइव सिक्स का रूट कितना आएगा, वन पॉइंट वन फाइव सिक्स का रूट One point zero seven five one seven यानी सेवन पॉइंट फाइव टू परसेंट आ रहा है, seven point five two percent per annum आ रहा है। अब लो सर क्या किया आपने, तो कुछ नहीं किया मैंने, five years divide by three years किया तो दो साल का रिटर्न आया। ये फॉरवर्ड रेट है, फॉरवर्ड रेट ईयर फोर का फाइव का मिला के दोनों साल का, तो एक साल का कितना होगा सेवन पॉइंट फाइव टू परसेंट। तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं forward rate for year four इतना है, फॉर ईयर फाइव भी इतना है, तो सेवन पॉइंट फाइव टू परसेंट आपका फॉरवर्ड रेट होगा। क्या दिया हुआ ये देखो दिया हुआ है सेवन पॉइंट फाइव टू परसेंट आपका आंसर आ गया। फिर पूछा even investors looking to invest for two years starting five years from now, पांच साल के बाद दो साल के लिए, यानी फाइव इंटू सेवन होगा। तो इसमें हमें क्या लेना पड़ेगा, सेवन ईयर का Y T M divide by five year का वाई टी एम लेंगे और फिर उसको दो साल का निकलेगा तो उसको वन बाय टू भी करना है। तो सेवन ईयर का वाई टी एम भी हम ले लेते हैं, कितना है सेवन ईयर का Y T M one point six point four zero, तो हमें क्या करना पड़ेगा one point zero six four zero into one point zero six four, सात बार करना पड़ेगा, सात बार क्या one point five four three eight आ रहा है। और कब से कर रही है, पाँच साल से लेके दो साल तक, तो फाइव ईयर्स का भी हमें चाहिए। फाइव ईयर्स का तो हमने निकाला नहीं है ना, फाइव ईयर्स का निकाला तो ये ना one point double three, five years का तो सिक्स परसेंट के हिसाब से हो गया, double three eight double two five, इसे डिवाइड कर दो one point double three eight double two five, यार one point one five three six आ रहा है, to the power one by two कर दो, क्योंकि दो साल का निकलेगा ना, फाइव ईयर्स से सेवन ईयर्स के बीच में दो साल का, तो one point one five three six, one point zero seven four zero five, seven point four zero five है तो सेवन पॉइंट फोर वन परसेंट होगा पर एनम। तो आपका आंसर आना चाहिए सेवन पॉइंट फोर वन परसेंट। बात खत्म। कितना सिंपल है, कितना सिंपल है देखो। तो मैंने ये पूरा फॉरवर्ड रेट आपको निकालना सिखा दिया, पूरा क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिया। अब क्वेश्चन बैंक में से एक दो क्वेश्चन मैं आपको और करवाऊंगा, बस एक दो और क्वेश्चन करवा दूंगा आपको साथ साथ ही। एक बार रुक जाइए, चलो क्वेश्चन बैंक में आते हैं। क्वेश्चन बैंक में सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर में आरटीपी एमटीपी सेक्शन में आपका क्वेश्चन नंबर एट जो है वो मैं आपको सबसे पहले करवाता हूँ। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सच बता रहा हूँ, आराम से होगा। देखिए क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, ABC limited wants to issue nine percent coupon वाला बॉन्ड दिया जाएगा, रिडीम होगा पाँच साल के बाद at its face value rupees thousand each each at each, मतलब पाँच साल है, first year, second year, third year, fourth year, fifth year.
ठीक है। थाउजेंड का फेस वैल्यू नाइन परसेंट कूपन है, नाइन्टी रुपीज़ होगा, हर साल नाइन्टी रुपीज़ होगा और एंड में थाउजेंड होगा, तो ये आपका थाउजेंड नाइन्टी हो जाएगा। तो आपका हर साल ये कूपन्स आएगा। अब हमें इन्होंने क्या दिखा हुआ है, the annual spot yield curve for similar risk class of bond is as follows. बोला कि एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस बताइए बॉन्ड का। एक बार बीटा वैल्यू को इग्नोर करते हैं। बोला कि मार्केट प्राइस बताओ, अगर मान लीजिए यील्ड कर्व दिया हुआ है, यील्ड कर्व दिया हुआ है मतलब ये इंटरेस्ट रेट को समझ जाना, ये यील्ड है मतलब ये वाई टी एम है समझ जाना, ये फॉरवर्ड रेट्स नहीं है, ये वाई टी एम है। अगर फॉरवर्ड रेट्स होता तो यहाँ मेंशन करते, फॉरवर्ड रेट्स लिखते हैं। इंटरेस्ट रेट या वाई टी एम या यील्ड लिखे मतलब समझ जाना फॉरवर्ड रेट्स नहीं है, वो वाई टी एम ही है आपका। तो ये ईयर वन का ट्वेल्व परसेंट मतलब क्या, एक साल के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे तो ट्वेल्व परसेंट रिटर्न मिलेगा। तो ये नाइन्टी रुपीज तो एक साल के लिए इन्वेस्टमेंट हो रहा है, एक साल के बाद मिल, मिल जाएगा ये पैसा। तो, तो इसको हम पुल करेंगे किससे पता है, इसको हम पूरे करेंगे वन पॉइंट वन टू से, एक साल का, है ना। दो साल के लिए इन्वेस्ट करोगे, सेकेंड ईयर का फॉरवर्ड रेट नहीं है, ये दो साल की बात कर रहा है। दो साल के लिए अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो इलेवन पॉइंट सिक्स टू परसेंट आएगा। ये नाइन्टी रुपीज दो साल के लिए इन्वेस्टमेंट है, ये देखा जाए तो दो साल के बाद मिलेगा। तो इसको हम क्या करेंगे, नाइन्टी को डिवाइड करेंगे one point one one six two to the power two से। ये इलेवन पॉइंट थ्री थ्री परसेंट तीन साल के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे तो ये वाई टी एम है one point one one three three to the power three हो जाएगा। ये समझ में आया, मतलब थर्ड ईयर का ये थर्ड तीन साल का इन्वेस्टमेंट हो गया, नहीं तो ये तो तीन साल का इन्वेस्टमेंट हो गया आपका ये। फिर चार साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो नाइन्टी रुपीज, ये चार साल के बाद मिलेगा आपको। और चार साल का वाई टी एम कितना, one point one one zero six to the power four. और ये थाउजेंड नाइन्टी जो ये पाँच साल के लिए इन्वेस्टमेंट हो रहा है, तो पाँच साल का वाई टी एम है one point one zero eight zero. हाँ, आप चाहते तो ऐसे भी कर सकते थे, ठीक, यहाँ पर आप फॉरवर्ड रेट निकालते, जैसे फॉरवर्ड रेट आपको सेकंड ईयर का निकालना है तो आप कैसे करते हैं, one into one one six two, one into one point one one six two, one into दो साल का आपने निकाल लिया, कितना कमाई है, one point two four five nine, one point two four five nine निकाला हमने, और ट्वेल्व परसेंट का तो ये वन पॉइंट वन टू हो गई, तो one point two four five nine divide by one point one two कर दिया हमने, कितना आ रहा है, one point one one two four है, तो यानी इलेवन पॉइंट टू फोर परसेंट होगा। यानी सेकेंड ईयर का फॉरवर्ड रेट जो आएगा ना, ये इलेवन पॉइंट टू फोर परसेंट आएगा। अब आप देख लो नाइन्टी जो है, मैं इसको नाइन्टी को, अगर मैं नाइन्टी को खींचूं one point one one six two to the power two से, और या फिर मैं नाइन्टी को खींचूं, एक बार मैं खींचूंगा सेकेंड ईयर को फर्स्ट ईयर में लाऊंगा तो 1.1124, ये फॉरवर्ड रेट से खींचा तो फॉरवर्ड रेट सेकंड ईयर का 11.24% आया था मेरा, इसको इसको डिवाइड करके तो इससे खींचूंगा एक बार, और एक बार मैं खींचूंगा 1.12 फर्स्ट ईयर का फॉरवर्ड रेट, तो वन ईयर का वाईटीएम ही फर्स्ट ईयर का फॉरवर्ड रेट है। तो आप ऐसे करो, ये आपने वाईटीएम से खींचा है, ये आपने फॉरवर्ड रेट से खींचा, दोनों में आंसर देखना सेम आएगा। 90 डिवाइडेड 1.1162 इक्वल इक्वल दो बार कर दो, 72.24 है राउंडेड ऑफ में, और इधर 90 डिवाइडेड 1.1124 डिवाइडेड 1.12, ये भी 72.23 से 72.24 ही आएगा आपका। तो मैंने कहा ना आंसर तो सेम ही आएगा। तो आप अगर फॉरवर्ड रेट लेके करते आप, तो यहाँ पर ऐसे सिचुएशन में, मतलब मेरा ये कहना है, ये पूरा ही आपको मैं बता देता हूँ, आप तब ऐसे सिचुएशन में 90 को 1.12 से खींचते हैं, ये वाला 90 को आप फिर 1.1124 फॉरवर्ड रेट से खींचना, 1.1112 से खींचना, फिर तीसरा वाला जो 90 रहेगा उसको आपको थ्री इयर्स का भी फॉरवर्ड रेट निकालना पड़ेगा। अब टू इयर्स का तो हमें पता है ये टोटल आ रहा है वाईटीएम टू इयर्स का, थ्री इयर्स का वाईटीएम कितना आएगा, 1.1133 into one point one one three three into one point one one three three कितना आ रहा है, 1.37986, 1.3799 लिख सकता हूँ मैं। मतलब तीन साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे तो इतना पैसा मिलेगा, दो साल के लिए करेंगे तो 1.2459 मिलेगा। तो आपका थ्री इयर्स का फॉरवर्ड रेट क्या होगा, 1.3799 डिवाइड बाय 1.2459, 1.1075 आ रहा है, टेन पॉइंट सेवन फाइव परसेंट आ रहा है। तो आप देखो यहाँ पर 90 को आप क्या करोगे फिर 1.1075 फॉरवर्ड रेट से खींचा, सेकेंड ईयर का फॉरवर्ड रेट आपका 1.1124 है, फर्स्ट ईयर का 1.12 है। तो अब या तो आप इससे खींचो सीधा वाईटीएम से तीन बार, और या फिर आप इससे खींचो, आंसर यहाँ पर भी सेम ही आएगा। देखो क्योंकि मैंने फॉरवर्ड रेट से भी खींच सकता हूँ, वाईटीएम से खींचूंगा तो एवरेज है वाईटीएम, एक दो तीन, सिक्सटी फाइव पॉइंट टू टू आ रहा है। और इधर भी करो 90 divided one point one zero seven five divide by one point one one two four divided one point one two, sixty five point two three आ रहा है, two two five sixty five point two two लिख दिया। चलो तो आंसर वही का वही आने वाला है, समझ में आ रहा है ना आपको? ये आप ऐसे भी कर सकते हो, आंसर वही आएगा आपका यहाँ पर।
चलो तो इसका आंसर मैं एक काम करता हूँ, सीधा आंसर आप खुद ही निकाल लेना, मैं आईसीए वाला लिख देता हूँ। आप सारा इसको भी आप ऐसे करोगे, इससे खींचोगे, इससे खींचोगे, आप डायरेक्टली निकाल सकते हो ऐसे भी। एक बार मैं आईसीए का आंसर देख लेता हूँ, उन्होंने भी वैसे किया, देखो वन पॉइंट वन टू ये वाला करके इन्होंने निकाला, थाउजेंड को भी खींचा तो इनका आंसर आ रहा nine twenty nine point six six, वही आएगा, आप देख लीजिएगा, थोड़ा बहुत अलग हो सकता है, nine twenty nine point six six ये आया आपका आंसर। और आपसे पूछा जबकि बीटा वैल्यू वन पॉइंट वन जीरो है पॉपुलैरिटी की वजह से, तो देयरफॉर आपका मार्केट प्राइस कितना होगा पता है, nine twenty nine point six six into one point one zero करना पड़ेगा। आईसीए ने भी ऐसा किया होगा, ये ऐसे ही देखो into one point one zero, one zero two two point six three आ जाएगा। मतलब इसका क्या है कि देखो ऐसे इसकी प्राइस तो nine twenty nine point six six होनी चाहिए इंट्रिंसिक वैल्यू जो है ना, इस हिसाब से, लेकिन ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, पॉपुलर होने की वजह से इसकी ब्रांड वैल्यू अच्छी है, इसकी वजह से ये टेन परसेंट प्रीमियम में ट्रेड करेगा। वन पॉइंट वन जीरो की बीटा वैल्यू मतलब ये प्राइस जो इंट्रिंसिक वैल्यू उसे टेन परसेंट ज़्यादा में ये, अ, मतलब ट्रेड करेगा, टेन परसेंट प्रीमियम में ट्रेड करेगा, तो इसका मार्केट प्राइस इतना होगा। तो आप ऐसे निकालो या फिर आप ऑल्टरनेटिवली, ऑल्टरनेटिवली आप ऐसे भी निकाल सकते हो फर्स्ट ईयर का, आप फॉरवर्ड रेट निकाल के भी कर सकते हो, ये आपके लिए मैंने सेल छोड़ दिया, ठीक है, ये मैंने छोड़ दिया यहाँ पर, ये आपको बॉक्स में रख देता हूँ मैं, ठीक है। ये मेरा आंसर हो गया फर्स्ट पार्ट का one zero double two point six three, ये आंसर ही ऐसे ही देखिएगा, ढूंढेगा एग्जाम में। नेक्स्ट वाला part, interpret the nature of the above yield curve and reason for the same. तो हम बोलेंगे देखो nature of the yield curve क्या है यहाँ पर, ये, ये डाउनवर्ड स्लोपिंग है, हम इसे इन्वर्टेड यील्ड कर्व कहेंगे, और इसका रीजन क्या है, डाउनवर्ड स्लोपिंग है, ठीक है। इन्वेस्टर क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, इकोनॉमिक स्लो डाउन, लिख दो क्या यहाँ पर inverted yield curve because downward sloping है, है ना।
Here investor expects slow down और रिसेशन इन कमिंग ईयर्स। तो ये हमने पार्ट नंबर टू भी पूरा का पूरा ही कर लिया। तो ये क्वेश्चन नंबर एट अच्छे से समझ में आ गया। आप एग्जाम में ऐसे करिए, ऐसे करके निकालिए और ये वाला आंसर लिखिए। ये तो मैंने बस रफ आपको बता दिया, ऑल्टरनेटिव के लिए बता दिया मैंने आपको, ये सब मैं मिटा दे रहा हूँ यहाँ पर। अभी ऑल्टरनेटिव ऐसे करना नहीं आपको, बस मैंने बता दिया ऐसे भी आंसर निकाला जा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर एट आई होप मैंने आपको पूरा अच्छे से करवा दिया। अब बस एक और क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, फिर ये टॉपिक पूरा खत्म हो जाएगा हमारा। एक और क्वेश्चन है इसी से रिलेटेड आपका, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। Following are the yields on zero coupon bond having a face value, यानी बॉन्ड के कूपन नहीं है, जीरो कूपन बॉन्ड है, यानी कूपन आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला। वन ईयर का मैच्योरिटी का वाईटीएम दिया हुआ, यानी एवरेज रिटर्न है, यील्ड है ये, यील्ड वाईटीएम कुछ भी बोल दो, फॉरवर्ड रेट्स नहीं है ये। टेन परसेंट, इलेवन परसेंट, ट्वेल्व परसेंट, मतलब अगर आप एक साल के लिए कमाओ, एक साल के लिए लगाओगे, फॉरवर्ड रेट आपका ईयर वन का क्या होगा, तो टेन परसेंट ही होगा, है ना। और ईयर टू का फॉरवर्ड रेट क्या होगा, जैसे आपका टेन परसेंट से एक साल में one rupees one point one zero बनेगा, दो साल में वन रुपीज़ कितना बनेगा, one point one one to the power two, one point two three two one बनेगा। और तीन साल में अगर तीन साल के लिए पैसा लगाओगे तो ट्वेल्व परसेंट हर साल मिलेगा आपको, वन पॉइंट वन टू। तीन साल में आपका रिटर्न कितना आएगा, one point one two, one point one two, one point one two, one point four zero four nine. तो अब देखिए, अब मैं forward rate for year two अगर आपसे पूछूं तो आराम से निकाल दोगे। कैसे निकालोगे, one point one one to the power two करोगे आप, यानी वो टू ईयर का Y T M divide by one year आप बोल दो वाई टी एम या फॉरवर्ड रेट, दोनों तो सेम ही रहना है। तो one point one one to the power two divide by one point one zero कर दोगे आप, यानी one point two three two one, one point one zero, twelve point zero one percent आ रहा है।
और forward rate for year three अगर हम पूछें, ये क्या आएगा, थ्री इयर्स का Y T M divide by two years का वाई टी एम कर दो, आपका थर्ड ईयर का आ जाएगा। तो थ्री इयर्स का वाई टी एम तो आपका क्या है, one point one two to the power three, three years वाला, और टू इयर्स वाला one point one one to the power two, सबका निकालो, वन पॉइंट वन टू को to the power three, one point four zero four nine, one point two three two one है इसका, one point one four zero two यानी fourteen point zero two percent आ रहा है। ये आंसर हमारा आ रहा है यहाँ पर। एक बार हम एक बार आईसीका से वेरीफाई कर लेते हैं ये परफेक्ट है क्या। ये फॉरवर्ड रेट्स निकाला ही है, implied one year forward rate पूछा ना, इसका मतलब क्या पता है, implied one year forward rate यानी आपको इम्प्लाइड हर साल के बताना है, एक एक साल का गैप का जो है। तो आपका पहले साल का तो टेन परसेंट रहेगा ही फॉरवर्ड रेट, आपका पहले साल का तो टेन परसेंट रहेगा ही, दूसरे साल का twelve point zero one, fourteen point zero three आया, हमारा फोर्टीन पॉइंट जीरो टू आया था क्या, फोर्टीन पॉइंट जीरो टू आया था, ठीक है, fourteen point zero two, fourteen point zero three एक ही बात है। तो ये हमने करा। इसके बाद अब पॉइंट नंबर टू हम रीड करते हैं। देखिए पॉइंट नंबर टू में देखिए क्या लिखा हुआ है, देखिए expected yield to maturity and price of one year and two year zero coupon bond at the end of first year. अभी का बात नहीं कर रहा, एक साल के बाद का बात कर रहा है। यानी अगर हम बात करें, दो आंसर लेना है हमें, एक one year zero coupon bond, ये कहाँ से आ गया, तो मैंने अच्छा पहले लिखा था ना, वो काम का नहीं रुका। One year zero zero coupon की बात करें अगर हम, और हम आज कहाँ खड़े हैं, हम फर्स्ट ईयर के एंड में खड़े हैं। सेकंड, अगर एक साल का जीरो कूपन बॉन्ड है, बॉन्ड है तो आप मुझे बताइए आपको कब मिलेगा, एक साल बाद ही आपको थाउजेंड मिल जाएगा, एक साल बाद ही आपको थाउजेंड मिल जाएगा। और थाउजेंड को किससे खींचोगे आप, सेकंड ईयर टू का फॉरवर्ड रेट है twelve point zero one percent, one point one two zero one होगा आपका, क्योंकि सेकंड ईयर से फर्स्ट ईयर में आना है, जीरो ईयर में नहीं आना, क्योंकि आपको price of zero coupon bond at the end of year one चाहिए। तो मुझे ईयर वन में मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, मैं यहाँ पर हूँ, समझ में आया, मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, तो मुझे अभी क्या निकालना है, देखो price of at first year end ये आ जाएगा कितना, thousand divide by one point one two zero one, कितना आया eight ninety two point seven eight. और एक चीज़ पूछा है इन्होंने, इन्होंने एक और चीज़ पूछा है, एक्सपेक्टेड वाई टी एम भी पूछा है। तो भाई वाई टी एम तो एक साल का यही होगा, जो जीरो कूपन बॉन्ड है वही वाई टी एम होगा, और वाई टी एम तो आपका वही twelve point zero one percent ही होगा, क्योंकि एक साल का मैच्योरिटी रहता है तो उस एक साल का जो वाई टी एम होगा वही आपका फॉरवर्ड रेट होता है, सेम ही फॉरवर्ड रेट ही वाई टी एम बन जाएगा यहाँ पर। अब अगर हम बात करें two year zero coupon bond की, तो यहाँ पर हम बोलेंगे ये भी फर्स्ट ईयर के एंड में निकालना है, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर। तो इस बार हमें थाउजेंड यहाँ मिलेगा और हम फर्स्ट ईयर में खड़े हैं। तो आप बोलो सर इसको सीधा क्या मैं इससे निकाल सकता हूँ? ये सब इस्तेमाल ही नहीं कर सकते क्योंकि जीरो पॉइंट इन टाइम के ये one year, two year, three year, हमें एक साल की बात करनी चाहिए, तो हमें फॉरवर्ड रेट का इस्तेमाल करना है। तो मैं क्या करूँगा पहले बता, पहले थाउजेंड को सेकेंड ईयर पे लेके आऊँगा, कितना आएगा थाउजेंड को, थर्ड ईयर का फॉरवर्ड रेट कितना फोर्टीन पॉइंट जीरो टू परसेंट है। थोड़ा सा आंसर वेरी करेगा क्योंकि आईसी ने फोर्टीन पॉइंट जीरो थ्री लिए। Thousand divided one point one four zero two, eight seventy seven point zero four आ रहा है। फिर मैं इसे फर्स्ट ईयर में लेके आऊँगा, eight seventy seven point zero four divided by second year का फॉरवर्ड रेट कितना है, ट्वेल्व पॉइंट जीरो वन परसेंट है, one point one two zero one, one point one two zero one, seven eighty three आ रहा है। अब आईसी का आंसर एक बार देख लेते हैं, सेम है या नहीं है। Seven eighty two point nine three है, वो लगभग सेवन एटी थ्री है, क्योंकि हमने फोर्टीन पॉइंट जीरो टू लिया था ना, इन्होंने फोर्टीन पॉइंट जीरो थ्री लिया, इसलिए इनका ये आ रहा है। आप भी फोर्टीन पॉइंट जीरो थ्री लेते तो ये आपका आ जाता। अब आपको प्राइस तो आपने निकाल लिया, अब आपको वाई टी एम भी तो निकालना है। दो साल का वाई टी एम कैसे होगा? तो वाई टी एम ऐसे निकालना है, आप ये बोलोगे कि देखो हमने पैसे लगाए हैं सेवन एटी थ्री और वो लगा के हमने थाउजेंड कमाया, तो रिटर्न परसेंटेज कितना कमाया, thousand divide by seven eighty three, one point two seven seven इतना आपने कमाया दो सालों में। तो इसको आप स्क्वायर कर दो, one point two seven seven one square root कर दो, स्क्वायर नहीं गलती से वन बाई टू होगा, मतलब स्क्वायर रूट कर दो आप, वन पॉइंट वन थ्री thirteen percent आ रहा है वाई टी एम। इनका थोड़ा सा अलग आएगा क्या, थर्टीन पॉइंट जीरो टू हो गया इनका, वही seven eighty two point nine three के चलते हैं।
आईसीआई ने इसको वही किया, आईसीआई के हिसाब से अगर आप बोलोगे तो ये 14.02 नहीं होगा, 14.03 हो जाएगा। मैं आईसीआई वाला कर देता हूँ फिर, ठीक है। यहाँ पर भी उपाय किया आईसीआई ने राउंड ऑफ करके 14.03% लिया। मैं आंसर वो भी करेक्ट है आपका, आंसर दोनों ही करेक्ट है आपके, ठीक है। बस मैं फिर भी एक बार जानबूझ के आईसीआई वाला कर दे रहा हूँ। 876.96 डिवाइडेड बाई ईयर टू का है 12.01%, 782.93 देखो आ रहा है आईसीआई वाला, ये 782.93 करेंगे ना तो इसको वन बाई टू करना पड़ेगा आपको, thousand seven eighty two point nine three, ये स्क्वायर रूट कर दिया हमने, 13.015 है तो 13.02% आ रहा है। फिर राउंडिंग ऑफ किया इन्होंने, राउंडिंग ऑफ करके इन्होंने ये आंसर निकाला, तो 13.02% वाई टी एम भी हमारा आ चुका। फिर ये हमारा वाई टी एम है, ये आपका प्राइस है, ये मैंने पूरा निकाला। अब एक बार मैं आईसीआई का वो भी आपको बता देता हूँ, इन्होंने कुछ अलग प्रकार से निकाला, इन्होंने पीवीआईएफ का इस्तेमाल किया है, इसलिए 14.03% है। आप भी खुद एक बार देखोगे, मैंने डायरेक्टली वाई टी एम से फॉरवर्ड रेट निकाला, इन्होंने फॉरवर्ड रेट निकालने के लिए प्राइस का और पीवीआईएफ का इस्तेमाल किया, इस वजह से इनका वो फ़र्क आ रहा है। आप भी पीवीआईएफ का इस्तेमाल करोगे तो आपका आएगा, बाकी अदरवाइज हमारा भी वो करेक्ट है। हम आप अपने स्टाइल से भी करोगे तो भी आपका करेक्ट रहेगा, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है।